एक बात मैं आपको बता दूं कि पिछले संडे हमने ऑफ़र लगाई थी ग्रुप में ऐड होने के लिए, लेकिन उस दिन इंटरनेट का इतना ज़्यादा प्रॉब्लम थी कि ना ही आप लोग फ़ीस पे कर पा रहे थे, ना ही हम आपको ग्रुप में ऐड कर पा रहे थे और ना ही बच्चे ग्रुप में सही से ऐड हो पाए। बहुत सारे बच्चे ग्रुप में ऐड होने से रह गए। तो इसीलिए अगेन इस संडे हमने ऑफ़र लगाई है, क्योंकि अब कोई इंटरनेट का प्रॉब्लम नहीं है, आप इजीली अब ग्रुप में दोबारा ऐड हो सकते हो। याद रखना, संडे नाइट बारह बजे तमाम मटेरियल ग्रुप में आ जाएगा। वो बच्चे जो पहले से ग्रुप में ऐड हैं उनको भी मिल जाएगा, वो जो नहीं ऐड हुए हैं उनको भी मिल जाएगा। लेक्चर्स, नोट्स सब कुछ ग्रुप में भेज देंगे। तो आज आपके पास बहुत अच्छा चांस है ग्रुप में ऐड होने का। और फिर बता रहा हूँ, ये ग्रुप दोबारा इसीलिए ऑन करने पड़ रहे हैं क्योंकि पिछले हफ्ते आप ग्रुप में नहीं ऐड हो पाए, इंटरनेट का प्रॉब्लम था, वरना नहीं बनाने थे दोबारा ये ग्रुप, ठीक है। क्योंकि एक बार कह चुके हैं ना एक बात कि भाई नहीं बनाने दोबारा, तो फिर दोबारा बना रहे हैं, इसीलिए, ठीक है। फ़ीस आप पे कर सकते हो, नंबर आ रहा है इसी पे, इसी पैसा जैश कैश कर कर हमें बता देना, और अपना नाम, क्लास, फील्ड और जो फीस पे की है उसका स्क्रीनशॉट, ये तीन चार चीज़ें बता देना, हम ऐड कर लेंगे। इसके अलावा हम आपसे कुछ नहीं पूछते हैं। फीसिस मैं बता देता हूँ और सारी चीज़ें डिटेल लेनी हो तो इसी नंबर पर कांटेक्ट करना, यही व्हाट्सएप का भी है, ठीक है। फ़ीस जो है वो तीन हज़ार थी, आप सुनते आए होगे हर वीडियो में, लेकिन अब डिस्काउंट करके चौदह सौ कर दी है, सोलह सौ रुपये का डिस्काउंट है, सही है, काफ़ी बड़ा डिस्काउंट है। जितनी फ़ीस थी उससे ज़्यादा डिस्काउंट हो गया क्योंकि अब पेपर में कम टाइम रह गया है। अच्छा, अब आपके पास एम डी कैट और ई कैट की जो फ़ीस थी वो साढ़े चार हज़ार थी, सिर्फ चार हज़ार कर दी है, काफ़ी डिस्काउंट यहाँ भी कर दिया है। और ये सिर्फ संडे रात बारह बजे तक है। क्लास ट्वेल्व और एम डी कैट की फ़ीस हमारे पास साढ़े सात हज़ार थी, डिस्काउंट कर कर साढ़े चार हज़ार रुपये कर दी है और तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट लगा दिया है। देखो, मुझे तो उम्मीद थी उसी दिन सारे बच्चे ग्रुप में ऐड हो जाएंगे, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, उस दिन नहीं हो पाए, तो आज आप इस मौके से फ़ायदा उठा सकते हो। अब अगर शायद अगली ग्रुप बने तो शायद वो अब काफ़ी टाइम बाद ही बने, क्योंकि अब आपके पास पेपर में ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है, ठीक है। अगर आप हिसाब लगाओ तो चंद कुछ टाइम आपके पास पेपर का रह गया है, तो आप इससे ज़रूर फ़ायदा उठाना। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चे ना मुझे ये कह रहे हैं कि सर गैस पेपर कितने परसेंट लगते हैं, क्योंकि आप लोग ग्रुप में आओगे तो गैस पेपर तो मिलेंगे। देखो, अमूमन जो पिछले टाइम भी हमने गैस पेपर दिए थे ना सारे सब्जेक्ट के, तो वो जो एवरेज लगा था ना सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव तक लग जाते हैं। हाँ, लेकिन उसमें क्वेश्चंस अच्छे खासे होते हैं, अच्छे खासे न्यूमेरिकल, अच्छी खासी प्रैक्टिस देते हैं हम, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी कर सको। और याद रखना, गैस पेपर से तैयारी का जो उसूल है वो तो काफ़ी पुराना बना हुआ है, काफ़ी टाइम से बच्चे गैस पेपर से तैयारी करते आ रहे हैं, इन्हें फॉलो करते आ रहा है। और एक मज़े की बात बताऊँ, जब हम लोग खुद स्टूडेंट थे ना, यानी नाइन टेन First year के स्टूडेंट थे, तो हम भी गैस पेपर से तैयारी करते थे। हम तैयारी कैसे करते थे कि पहले तो पूरी बुक की तैयारी कर लेते थे, पढ़ लेते थे, उसके बाद गैस पेपर लाते थे और उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करते थे खुद से घर पे बैठ के, और टाइमर लगा देते थे ताकि पता चल जाए कि भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कितने टाइम में सॉल्व हो रहा है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं, तो उससे अच्छी तैयारी हो जाती थी। जैसे जैसे वक्त बढ़ता जा रहा है आपके लिए चीज़ें आसान होती जा रही हैं। अब ऑनलाइन टेस्ट भी हमने दे दिए हैं तो और आसानियाँ हो गई हैं। अच्छा, कुछ ना समझ में आओ तो पूछ लेना, मैं गाइड कर दूंगा। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। कीमती दुआओं में ज़रूर याद रखना।